Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे B F point seven variant के बारे में, जो कि covid का नया वेरिएंट है। चीन में एक बार फिर अस्पताल भरने लगे हैं, दवाएं खत्म हो रही हैं, सामूहिक अंतिम संस्कार किए जा रहे हैं और इसका कारण है आग की तरह फैलने वाला coronavirus. इतनी तेजी से फैल रहे संक्रमण के लिए जिम्मेदार है ओमिक्रॉन का variant B F point seven. W H O के अधिकारियों का कहना है कि ये अब तक का सबसे तेजी से फैलने वाला वेरिएंट है। अब हम बात करेंगे कि variant B F point seven क्या है। coronavirus का एक वेरिएंट है ओमिक्रॉन। इसके कई सब वेरिएंट हैं जैसे कि B A point one, B A point two, B A point five etcetera. Omicron का ऐसा ही एक लेटेस्ट सब वेरिएंट है B A point five point two point one point seven, जिसे शॉर्ट में बी एफ पॉइंट सेवन कहा जा रहा है। B F point seven variant corona virus के स्पाइक प्रोटीन में एक खास म्यूटेशन से बना है जिसका नाम है R three four six T. Experts के अनुसार इसी म्यूटेशन की वजह से इस वेरिएंट पर एंटीबॉडीज का असर नहीं होता है। आसान शब्दों में अगर कहें तो अगर किसी शख्स को पहले कोरोना हो चुका है या उसने वैक्सीन लगवाई है तो उसके शरीर में एंटीबॉडीज बन जाती हैं। बी एफ पॉइंट सेवन वेरिएंट इस एंटीबॉडीज को चकमा देकर शरीर में घुसने में सक्षम है। अगर ये देखा जाए कि अन्य वेरिएंट के मुकाबले बी एफ पॉइंट सेवन कैसा वेरिएंट है तो बी एफ पॉइंट सेवन की आर जीरो वैल्यू दस से अठारह पॉइंट छः है, यानी इस वेरिएंट से संक्रमित एक व्यक्ति औसतन दस से अठारह लोगों को संक्रमित कर सकता है। डब्ल्यू एच ओ का मानना है कि ये अब तक का सभी वेरिएंट में सबसे ज़्यादा तेज़ी से फैलने वाला वेरिएंट है। इससे पहले डेल्टा की आर जीरो वैल्यू छः से सात और अल्फा की चार से पाँच थी। चीन में अगले कुछ महीनों में अस्सी करोड़ लोग कोरोना से संक्रमित हो सकते हैं। लंदन की global health intelligence company Airfinity ने कहा है कि चीन में जीरो covid पॉलिसी खत्म होने के बाद इक्कीस लाख मौतें हो सकती हैं। अमेरिकी साइंटिस्ट एरिक फैगल-डिक ने चेतावनी देते हुए कहा है कि नब्बे दिन में चीन की साठ प्रतिशत आबादी यानी कि करीब अस्सी करोड़ लोग कोरोना से संक्रमित होंगे। चीन में बी एफ पॉइंट सेवन की आर जीरो वैल्यू ज़्यादा होने के पीछे चीनियों की कमज़ोर इम्यूनिटी भी हो सकती है। जीरो covid पॉलिसी की वजह से चीन के लोगों में बाकी दुनिया की तरह हर्ड इम्यूनिटी भी नहीं है।
अब हम बात करेंगे BF.7 variant से संक्रमित लोगों की डेथ रेट कितनी है। बीजिंग में कोरोना का BF.7 variant बेकाबू हो गया है। दावा किया जा रहा है कि चीन में मौत के आंकड़ों को छुपाया जा रहा है। साथ ही चीन सिर्फ सांस से जुड़ी बीमारी और न्यूमोनिया से होने वाली मौतों को ही कोरोना से जोड़ता है। चीन ने 19 दिसंबर को कोरोना से 7 मौतें होने की जानकारी दी थी, लेकिन हकीकत ये है कि बीजिंग के शमशानों में 24 घंटे अंतिम संस्कार किए जा रहे हैं। कई शहरों में अंतिम संस्कार के लिए वेटिंग 2000 तक पहुंच गई है। इसी वजह से असली डेथ रेट पता करना बहुत ही मुश्किल है। University of New South Wales Sydney के प्रोफेसर जेम्स वुड ने दावा किया है कि चीन में अगले कुछ महीनों में कोरोना के नए वेरिएंट से 10 लाख से ज़्यादा लोगों की मौत हो सकती है। यूनिवर्सिटी ऑफ वॉशिंगटन ने अपनी रिसर्च के आधार पर दावा किया है कि 2023 के अंत तक चीन में 16 लाख लोगों की मौत हो सकती है। यही नहीं, मार्च 2023 में हर रोज 9000 लोगों की मौत होने की आशंका जताई जा रही है। अगर इस हिसाब से हम देखें तो डेल्टा वेरिएंट से भारत में जितने लोगों की मौत रोज हो रही थी, उतनी ही मौत चीन में अब BF.7 से होने की आशंका जताई जा रही है। 10 जून 2021 को जब दूसरी लहर भारत में पीक पर थी तो डेल्टा की लहर के दौरान देश में हर रोज औसतन 6000 लोगों की मौत हो रही थी। ऐसे में चीन में डेल्टा वेरिएंट से भी ज्यादा मौतें होने की आशंका है। अब हम बात करेंगे कि ये वेरिएंट कहाँ पैदा हुआ और अब तक दुनिया के कितने देशों में पहुंच चुका है। इससे पहले हम covid के इतिहास की अगर बात करें तो इसका ओरिजिनल वर्जन चीन में 2019 में आया था। उसके बाद में 2020 में अल्फा यूनाइटेड किंगडम में, बीटा साउथ अफ्रीका में 2021 में, गामा ब्राजील में 2021 में ही और डेल्टा भारत में 2021 में, और उसके बाद ओमिक्रॉन आया जो कई देशों में फैला 2021 में, और ओमिक्रॉन BF.7 इसी का लेटेस्ट वर्जन है जो कि वापस से चीन से निकला है। BF.7 variant का पहला केस चीन के इनर मंगोलिया प्रांत में मिला था। अब तक ये virus Bharat, America, UK, Belgium, Germany, France, Denmark समेत कई यूरोपीय देशों में फैल चुका है। अमेरिका में 10 दिसंबर तक कोरोना के नए मामलों में BF.7 variant के 5.7% केस थे। इसी तरह कुल कोरोना के मामले में बेल्जियम में 25% जबकि फ्रांस और जर्मनी में 10% केस इस वेरिएंट के थे। भारत की अगर बात करें तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार कोरोना का खतरनाक चीनी वेरिएंट BF.7 सितंबर महीने में ही भारत में आ गया था।
वडोदरा में एक एनआरआई महिला में इसके लक्षण मिले थे। वह अमेरिका से वडोदरा आई थी। उनके संपर्क में आए दो अन्य लोगों की भी जांच हुई, हालांकि उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई थी। बाद में वो महिला ठीक हो गई। इसके अलावा दो अन्य केस अहमदाबाद और उड़ीसा में भी मिले थे। अगर बात की जाए कि इस वेरिएंट पर covid वैक्सीन का कितना असर होता है, तो B F point seven variant corona के स्पाइक प्रोटीन में एक खास म्यूटेशन से बना है, जिसका नाम आर थ्री फोर सिक्स टी है। ये हम पहले भी बात कर चुके हैं। इसी म्यूटेशन की वजह से इस वेरिएंट पर एंटीबॉडीज का असर नहीं होता है। यही वजह है कि यह वैक्सीन को चकमा देने में माहिर है। बी एफ पॉइंट सेवन और अन्य नए वेरिएंट का आना चिंताजनक है, लेकिन टीकाकरण अभी भी सबसे अच्छा हथियार है। ब्रिटेन ने हाल में मॉडर्ना की वैक्सीन बायवेलेंट बूस्टर्स को मंजूरी दी है। ये वैक्सीन कोरोना के ओरिजिनल वायरस के साथ ही ओमिक्रॉन के सभी वेरिएंट को खत्म करने में कारगर पाई गई है। ये वेरिएंट स्पाइक प्रोटीन में बदलाव की वजह से पैदा हुआ है, इसीलिए आसानी से वायरस कोशिकाओं में प्रवेश कर जाता है। यही वजह है कि ये तेजी से फैल भी रहा है। अगर इस वायरस के लक्षण की बात हम करें तो कोरोना के omicron variant B F point seven के लक्षण भी ओमिक्रॉन के पहले मिले वेरिएंट के लक्षणों जैसे ही हैं। ये वेरिएंट इंसान के श्वसन तंत्र में ऊपरी हिस्से को प्रभावित करता है। इसकी वजह से कमज़ोर इम्यून सिस्टम वाले लोगों के लिए काफ़ी घातक होता है, यानी उनकी मौत हो सकती है। आमतौर पर इसमें बुखार आती है, थकान होती है, गले में खराश, लगातार खांसी और इरिटेशन, नाक बहना, ये सब इसके लक्षण हैं। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.